जै श्रीराम, जै बागेश्वरधाम, जै हनुमान दोस्तो सावन का महीना शुरू होने वाला है सावन का महीना बड़ा ही पवित्र महीना होता है और सावन के महीने पहले अगर आप अपने घर पर एक चीज ले आते हैं तो आपके पास पैसु की बरसात होगी यानि की छपड़ फार कर पैसा आएगा दोस्तो सावन का महीना बड़ा ही पवित्र महीना होता है और ऐसा कहते हैं कि इस महीने में भगवान भोले नात कैलाश परवत को छोड़ कर प्रत्र परविशन करते हैं और जो भगवान भोले के भगत हैं, भगवान शिप के भगत हैं, उनके लिए तो ये महीना बड़ा ही आनन दायक होता है, बड़ी ही खुशियों देने वाला होता है। भगवान भोले नात के जो भकते हैं वो तरह तरह से भगवान शिप खुश करने के लिए पूरे महीने ब्रत करते हैं, पूजा पाट करते हैं, भगवान को जल तढ़ाते हैं, तरह तरह के उपाय करते हैं लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसी चीजे बताने जा रही हो अगर आप उन्हें सावन से पहले अपने घर ले आते हैं तो भगवान भोले नाथ की किरपा आप पर बरसनी शुरू हो जाएगी लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को लाइक करिए ताकि आप भी हमारे सनादन परिवार का हिस्सा बन सकें दोस्तों सबसे खुशी की बात ये है कि इस बार सावन पूरे 69 दिन रहने वाला है यानि भगवान भोले नाथ को खुश करने के लिए आपको पूरे 2 महीने मिलने वाले हैं और आज जो मैं आपको चीज बताने जा रही हूँ वो बिलकुल फ्री की चीज है कोई पैसा नहीं लगना है बस आपको एक छोटा सा उपाय करना है ये तो आप सभी लोग जानते हैं कि भगवान भोले नाथ बड़े ही भूले हैं और थोड़े से पूजा पाट से ही खुश हो जाते हैं दोस्तों ये तो आप सभी लोग जानते हैं कि भगवान भोले नाथ को खुश करने के लिए उन पर बेल पत्र चड़ाया जाता है लेकिन आज जो उपाय हमें करना है वो बेल पत्र का नहीं बलकि बेल का फल लेना है उस फल को काटके उसके अंदर का गुदर वाला भाग निकाल कर आप उसको सुखा लीजिए और सुखाने के बाद आप उसको जला कर उसका भस्म बना लीजिए ये काम आपको सावन से पहले करना है उसके बाद जब सावन शुरू हो तो आप एक लोटा जल ले उसमें एक चुटकी भस मिलाएं और उसे ले जाकर जल को भोले बावा के उपर चड़ा दें आप देखेंगे कि आपकी मनो कामना पहले दिन से ही पूरी होनी शुरू हो जाएगी और ये काम आपको पूरे सावन करना है भगवान शिप को खुश करने के लिए आपको ये उपाए पूरे सावन करना है इसके अलावा और भी बहुत से उपाएं हैं जो सावन महा में किये जाते हैं अगर आप रुद्राक्ष धारन करने की सोच रहे हैं तो आप सावन के महीने में रुद्राक्ष धारन कर सकते हैं इसके अलावा आप अपने घर में डमरू लेकर आईए और उसे भगवान शिप को चढ़ाईए इससे भी भूले बावा बहुत खुश होते हैं इसके अलावा आप सावन माहा में गंगाजल घर लेकर आएं और गंगाजल भी आप भगवान भोलेनाद को जल चढ़ाते हुए उसमें मिला लें. इससे भी भगवान भोलेनाद बहुत खुश होते हैं. इसके साथ साथ आप एक तिर्शूल भी अपने घर जरूर लेकर आएं क्योंकि तिर्शूल घर लाने से जो नकारात्मक शक्तियां होती हैं वो घर में प्रवेश नहीं कर पाती और अगर पहले से ही घर में कोई नकारात्मक शक्ति है तो वो बाहर चली जाती है और इसके अलावा अगर आप सावन महा में एक छोटा सा स्रिवलिंग अपने घर लेकर आते हैं तो इससे अच्छा तो कुछ है ही नहीं क्योंकि अगर आप रोजाना मंदे नहीं जा सकते तो आप अपने घर पे ही शिवलिंग पर जल चड़ा सकते हैं तो दोस्तों ये वो कुछ चीजे हैं जिने आप अगर सावन में अपने घर लेकर आते हैं तो आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं साथी साथ आपकी जो भी इच्छाएं हैं वो सब पूरी हो जाएंगी तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में जै भोले नात लिखना मत भूलिएगा इसी के साथ जै श्रीव